नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है Rk Stud Farm के पार्ट थ्री के अंदर। आपने पार्ट फर्स्ट के अंदर देखा था ओशियन घोड़ा, जिसकी कवरिंग फीस सर ने इकतालीस हज़ार रुपये रख रखी है। बहुत बेहतरीन रिजल्ट उसके मार्केट में आए हुए हैं, लगभग सत्तर अस्सी के करीब बच्चे मार्केट में आ चुके हैं। तो और जो ये घोड़ा है ये Ahmdabad मेन सिटी के अंदर है। तो अगर Gujrat के लोग या बाहर के कोई लोग इस लेके आना चाहते हैं तो भाई आप अपनी घोड़ी लेके आ सकते हैं, इसकी कवरिंग चालू है। बाकी अपने आपको पार्ट टू के अंदर दिखाया था फतेह घोड़ा, जिसकी भी कवरिंग चालू है, जिसकी भी कवरिंग फीस इकतालीस हज़ार रुपये है। इसके ओशियन से थोड़े से कम रिजल्ट आए क्योंकि उम्र में भी डिफरेंस है। ये दोनों ही घोड़े सर के पास में हैं, तो कोई भाई लोग अगर इन दोनों घोड़ों से अपनी घोड़ियाँ कवर कराना चाहता है तो आप भाई लोग आ सकते हैं इस फार्म पे, आपका बिल्कुल welcome है। बाकी सर अगर हम बात करें लोगों को, हम इसमें दो घोड़ियाँ बताने वाले हैं दोनों बच्चे। तो सर अभी हमारे सामने जो घोड़ी खड़ी हुई है, क्या नाम है इसका?
उसका नाम है मेहर सुमैया।
सुमैया।
जी।
और उम्र में कितनी होगी सर ये?
ये नौ साल की है अभी।
नौ साल की।
जी।
और हाइट में बात करें सर इसकी?
ये सिक्सटी टू प्लस है।
सिक्सटी टू प्लस है।
जी।
बाकी बाप कौन है सर इसका?
इसका बाप है ओमकारा करके, आलीशान लाइन का घोड़ा था, ब्लैक कलर का पचकल्याण घोड़ा था।
हम्म हम्म
वो था हमारे दोस्त विजय भाई के यहाँ पे बड़ोड़ा।
बिल्कुल।
और मेरे पास मेर थी, मेर अक्सा, वो उससे ये पहला बच्चा था।
हम्म बिल्कुल।
जी।
बाकी मेरे को लगता है कि विजय भाई के पास में एक से एक बेहतरीन घोड़ा रह चुके हैं और अभी भी जो भी घोड़ा आते हैं सब हाइटदार आते हैं उनके घर पे।
जी। जी जी जी।
जैसे विश्वनाथ, विश्वजीत, अभी भी पता नहीं कौन सा घोड़ा है उनके पास में, सब ऐसे घोड़े हैं।
जी जी। रोमियो का बच्चा है उनके पास, रोमियो का बच्चा है।
हाँ, सब हाइटदार घोड़े उनके पास में रह चुके हैं।
जी।
बाकी सर अगर बात करें इसकी माँ की, घोड़ी की माँ की, कौन है इसकी माँ सुमैया की?
जी। सुमैया की माँ है अक्सा,
वो किसके पास में?
वो मेरे पास में ही थी।
हम्म हम्म हम्म
जो फतेह की माँ है वही इसकी भी माँ है। ये अक्सा की पहली बच्ची है और फतेह इसके बाद पैदा हुआ था।
हम्म अच्छा, फतेह इसके बाद में पैदा हुआ है,
जी, दोनों माँ साइड से दोनों भाई बहन है।
भाई बहन है।
जी।
तो सर जैसे आपके घर पे इतनी पुरानी, बहुत टाइम हो गया, नौ साल, कोई मांगने वाला नहीं आया कभी?
जी। मांगने वाले तो काफ़ी आए, लेकिन हमने कभी कुछ बेचने की इच्छा नहीं की और हमको उसको बेचना भी नहीं है।
तो सर आप अपने जज्बातों पर कैसे कंट्रोल कर लेते हो कि बेचते नहीं हो, इतने साल तक सब अपने घर का बनाए बैठे हुए हो, कुछ बेचना करना नहीं है, पैसा नहीं कमाना क्या आपको, करोड़पति नहीं बनना क्या?
प्रदीप भाई देखो, मैं व्यापारी नहीं हूँ प्रदीप भाई, मैं अपने शौक़ के लिए अपने घोड़े रखता हूँ और मेरी फीलिंग उनसे अटैच है।
<laughs> हाँ हाँ। हम्म
तो हाँ, बोलते ना, हर सब कुछ पैसा नहीं होता है।
हम्म
तो ये मेरी फर्स्ट घर में ब्रीड की हुई बच्ची थी, तो इसको मुझे नहीं देना था।
हम्म
और फ़तेह जो 25 दिन में उसकी माँ छूट गई थी, तब फ़तेह सिर्फ 25 डेज़ का था।
हम्म बिल्कुल।
हमने उसको हाथों से बकरी का, गाय का दूध पिलाया, थोड़ा थोड़ा दाना बॉईल करके उसको खिलाया और फिर उसके बाद जाके फ़तेह आज इस तरह से तैयार हुआ है।
मेरे लगता है आपके जो अटैचमेंट है घोड़ा घोड़ियों के साथ में पूरे हैं, यानी कि हैं।
जी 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 जी।
नहीं, कभी कभार कोई आता तो होगा कि सर यार घोड़ी दे दो यार,
नहीं, आए भी थे प्रदीप भाई, लेकिन हमको बेचनी नहीं थी तो हमने कभी कोई कीमत रखी नहीं और हमने कभी उसको सेल करने का सोचा ही नहीं।
कभी कभार वो भी बता देते कि कीमत।
नहीं, कीमत हमने कभी बेचने के लिए बताया नहीं तो वो कीमत क्यों बताएंगे।
बिल्कुल।
जी
तो बाकी सर बात करें जैसे घोड़ी की, तो घोड़ी को डाइट में क्या देते हो अभी?
जी। घोड़ी को वही हम लोग बॉईल करते हैं दाना, जैसे जौ है, मकई है, बाजरी, सबों को सेम दाना चलता है हमारे यहाँ।
हम्म सबों को सेम दाना चलता है सर? यानी कि किसी को कोई डिफरेंट ऐसा नहीं कि घोड़े को अलग और घोड़े।
नहीं, हमारे वहाँ स्टेलियन को भी वही दाना चलता है और घोड़ियों को भी वही दाना चलता है। हमारे वहाँ एक ही तपेला चल चलता है, उसी में बॉईल होता है और उसी में से सब कुछ डिस्ट्रीब्यूट होके सबको पहुँचता है।
बिल्कुल। हम्म तो सर कितनी डाइट देते हो एक दिन में, जैसे एक घोड़े को बात करें किलो के हिसाब से,
हाँ, सुबह में ढाई किलो, शाम को ढाई किलो,
यानी कि दो बार में देते हो?
दो बार देते।
बिल्कुल।
जी
बाकी सर अगर बात करें जैसे समैया की, कितने क्या बच्चे इसने दिए हैं? जैसे घोड़ी आपके पास में तो बच्चे भी आपके पास में ही दिए होंगे।
जी जी, मेरे पास ही में ही दिए बच्चे और बच्चे मेरे पास ही खड़े।
हम्म दो बच्चियां वो भी आपके पास में ही है।
दो बच्चियाँ दिए इसने, दो दो फीली दिए इसने, दोनों मेरे पास ही है।
तो जैसे अगर हम सर बात करें लोगों को, हम जो इसकी पहली बच्ची वीडियो में दिखा रहे हैं और जो लोग देख पा रहे हैं, क्या नाम है इसका?
जी, इसका नाम है रूप रतन।
रूप रतन।
रूप रतन,
और क्या उम्र हो गई है सर रूप रतन की?
रूप रतन हो गई है प्रदीप भाई साढ़े तीन साल के आसपास।
साढ़े तीन साल।
जी।
और अगर बात करें सर मार्किंग में क्या है?
मार्किंग में ब्लेज है और उसके चार पैर धुले हुए।
हम्म
पचकल्याण जब पैदा हुई थी तब पचकल्याणी थी, लेकिन आगे का एक पैर आप देखेंगे तो एक पूरा वाइट है और पीछे बाजू वाला पैर भी लाल दिख रहा है, लेकिन पीछे वाइट है, तो वो है तो पचकल्याण अभी भी।
हम्म और हाइट में, हाइट में कितनी है सर ये रूप रतन?
ये साढ़े इकसठ के आसपास है अभी।
साढ़े इकसठ के आसपास।
जी जी।
तो सर अभी किसी से मैट करवाया कि नहीं करवाया या करवाओगे?
नहीं, अभी करवाया नहीं, अब करवाएंगे।
करवाएंगे।
जी।
क्या खासियत देख पा रहे हो सर रूप रतन में? सिमैया की पहली बच्ची है,
सुमैया की पहली बच्ची है और
जैसी आपने उम्मीद करी थी, मेरे को लगता है कि हाँ।
मैंने उम्मीद की थी उससे बहुत अच्छी बच्ची आई हमारे यहाँ पे, और इसकी लाइन एज भी बहुत अच्छी है।
हम्म
मदर साइड से ये आलीशान लाइन है और फादर साइड से ये सुल्तान लाइन है।
हम्म बिल्कुल।
इसका बाप है शिवालिक, जो अब नहीं रहा।
हम्म बिल्कुल।
हमारे बहुत अच्छे दोस्त और हमारे बड़े हैं धर्मेंद्र भाई पटेल,
आपके Ahmdabad में ही था वो घोड़ा भी, है ना?
हमारे Ahmdabad में ही था पटेल फार्म में, आ, उन्हीं के घोड़े से हमने कवर करवाई थी सुमैया को।
हम्म बिल्कुल। शिवालिक की बच्ची है ये ना?
शिवालिक की बच्ची है ये।
बिल्कुल। बाकी सर अगर बात करें, जैसे आपने नौ साल या आपके यहाँ इस घोड़ी को हो गए, नौ साल में दो ही बच्चे लिए?
जी जी प्रदीप भाई, मैंने जब ये पहली पाँच साढ़े पाँच साल की थी ना, तब मैंने इसको पहली बार कवर करवाया था, ताकि ये पूरी मैच्योर हो जाए, उसकी उम्र हो जाए, उसके बाद मैं कवर करवाता हूँ।
हम्म यानी ऐसा सिस्टम नहीं है कि हर बार लेने का एक साल में एक।
नहीं, मैं तो कभी कभी प्रदीप भाई एक एक साल डेढ़ डेढ़ साल के बाद भी कवर करवाता हूँ। मैं व्यापारी आदमी तो हूँ नहीं, और मुझे कोई ऐसा भी है नहीं कि हर साल इसके बच्चे बेचने हैं।
हम्म हम्म।
तो मैंने जैसे एक बच्चा आ जाता है फिर मैं एक साल का रेस्ट दे देता हूँ और उसके बाद मैं कवर करवाता हूँ।
मुझे लगता है बहुत ज़्यादा रेस्ट दे देते हो आप, है ना?
जी, ये सबर वाला ही शौक़ है प्रदीप भाई। <laughs>
<laughs> अगर सर बात करें इस वीडियो में हम लोगों को इसकी जो दूसरी बच्ची दिखा रहे हैं, इसका क्या नाम है?
इसका नाम है कायनात।
कायनात।
जी।
और कौन है सर इसका बाप?
इसका बाप है स्टेलियन ओशन।
ओशन। यानी कि ये आपके पास में जो घोड़ा है उसी का रिजल्ट है ये, है ना?
जी, जो मेरे पास ही है। जी जी, मेरे घोड़े का ही रिजल्ट है और ये भी होम ब्रीड ही है।
अगर बात करें सर, क्या क्वालिटी देख पा रहे हो इस बच्ची में?
क्वालिटी प्रदीप भाई देखो, पहले तो इसके मार्किंग बहुत अच्छे है, पचकल्याण है और बहुत खूबसूरत बच्ची है।
हम्म हम्म
और ये 20 मंथ की एज के अंदर फिफ्टी नाइन टू सिक्सटी के आसपास इसकी हाइट है अभी।
बिल्कुल।
और बच्ची का फेस बहुत लीन पतला, ब्लेज बहुत खूबसूरत है, एकदम पतला, और बच्ची का कलर भी बहुत अच्छा है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो मेरी उम्मीद से बढ़ के ओशन का रिज़ल्ट आया है मेरे यहाँ पे।
कभी कभार सर ऐसा भी होता है कि जैसे बाहर किसी के यहाँ रिजल्ट आए और आप उसको बोलो भाई रिजल्ट की फ़ोटो वीडियो भेजना तो ना भेजे, या फिर आपका ही रिजल्ट आपको ही ना देवे, ऐसे भी होता है क्या? क्योंकि ये देखो होता क्या है, जिनके पास स्टेलियन घोड़े हैं ना इंडिया में, सबों के साथ में ये होता है, तो इसलिए मैंने पूछा आपके साथ में भी ऐसा हो जाता है कि कभी कभार आपके घोड़े की कोई अच्छी बच्ची आपको पसंद आ रही हो पर आप उसी को ना ले पा रहे हो,
जी। जी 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 जी। हो जाता है प्रदीप भाई, हुआ है मेरे साथ ऐसा प्रदीप भाई।
क्या बात क्या हुआ है, कुछ बताओ अगर हुआ है तो।
मेरे एक दोस्त है, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, उनको वो फिली पसंद आई थी, मऊवी फिली थी, बड़ा पान था, तो उनको लेनी थी।
हाँ हाँ। हम्म हम्म
तो जब घोड़ी लगी थी तो हमारे एक दोस्त के यहाँ से ही आई थी, लोकल घोड़ी थी अननोन, तो हमने तो उस टाइम पे कोई चार्ज नहीं लिया था।
हम्म हम्म यानी दोस्ती यारी में।
तो हाँ, दोस्ती यारी में कवर किया था।
हम्म
तो वो जब उन्होंने फिर आगे वो मेर भी सेल कर दी, बच्ची भी सेल कर दी, और फिर आगे जब बिकी तो मेरे पास कंफर्म कंफर्मेशन के लिए कॉल आया था। तो कंफर्म तो किया मैंने कि हाँ ये वही बच्ची है, क्योंकि उसके बचपन के सारे फ़ोटो वीडियो थे मेरे पास।
हम्म
अगले को पता नहीं था इसकी माँ कौन है, तो मैंने उसकी माँ के भी फ़ोटो वीडियो सब कुछ भेजा, और इसके फर्स्ट ऑनर कौन थे मैंने उनका भी कॉन्टैक्ट नंबर, उनका वीडियो फ़ोटो सब भेजा। फिर उनका मुझे कुछ दिनों के बाद फ़ोन आया कि हमको ये सेल करनी है, तो अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप बताना। तो हमारे बहुत अच्छे दोस्त थे, उनको पसंद आई थी तो उनको लेनी थी, तो वो हमारा सौदा नहीं बैठा था।
तो सर क्यों कर देते लोग, आपको क्या समझ में आया, यानी कि ऐसा क्यों करते हैं? यानी कि आपके साथ ही नहीं पूरी इंडिया में घोड़े वालों के साथ ऐसा होता है कि कभी कभार वो उन्हीं की बच्ची खुद ही नहीं खरीद पाते हैं ना, उन्होंने कवरिंग फीस भी कम ली हुई होती है, किसी ने फ्री में भी छोड़ा होता है। तो जो ये लोग हैं ऐसा क्यों कर देते हैं, आखिर क्या कारण रहती है, यानी कि वो घोड़ा ज़्यादा ना चमक जाए, या फिर क्या आपको वजह समझ में आई इसके पीछे?
जी।
प्रदीप भाई कभी कभी तो ऐसा होता है तो पहले तो हमको ही नहीं समझ में आता कि हमने खुद ने इतनी मेहनत की है और हम हर हर वक्त जब भी मदद की ज़रूरत थी तो हम साथ थे, लेकिन आज हमको ज़रूरत थी कि भाई हमको चलो आपको ही दिखाना है, तो हमको ही परमिशन नहीं मिली या हमको ही फ़ोटो या वीडियो वीडियो नहीं मिला उसका।
हाँ। हम्म हम्म। मेरे को लगता है भाई कि जो भी लोग अगर ऐसा करते हैं तो मेरे को लगता है उनको ऐसा करना नहीं चाहिए, क्योंकि देखो उस घोड़े की वजह से तुम्हारी बच्ची का नाम है।
जी।
अगर कोई ऑनर अगर आपकी बच्ची का फ़ोटो वीडियो मांग रहा है तो भाई वो आपकी बच्ची को दिल से प्रमोट करना चाहता है, इसलिए मांग रहा है ना। ऐसा तो है नहीं है कि उस बच्ची का सौदा कर करके ग्रुप में डाल देगा और आपकी बच्ची बिक जाएगी, ऐसा बीच में दलाली खा जाएगा। जो भाई ऑनर है उनको भाई अपने बच्चा बच्ची अगर आपके फार्म पे आते हैं तो उनकी फ़ोटो वीडियो मेरे को लगता है कि ज़रूर भेजनी चाहिए, जिससे उसको भी पता लगे कि भाई इस घोड़े के कैसे कैसे रिजल्ट आए हुए हैं।
प्रदीप भाई ऐसा भी होता है कि घोड़ा कवर करके ले जाते हैं और फिर जब बच्चा या बच्ची आती है तो वो लोग ये बताना ज़रूरी भी नहीं समझते कि हमारे यहाँ पे कोल्ट आया या फिली आई है।
हम्म। वो सर मैटर ये करता है कि आपने फ्री में छोड़ा के पैसे लिए।
नहीं, जिनके वहाँ फ्री में छोड़ा है वहाँ पे भी ऐसा हुआ है और जिनके वहाँ पैसे में छोड़ा है वहाँ पे भी ऐसा हुआ है।
अब ये तो सर आदमी की दिक्कत है, अब ये तो बताना चाहिए।
जी जी जी।
मेरे को लगता है बताने से कुछ जाने वाला तो है नहीं है।
नहीं, उन अगर समझो कि हम हमारे घोड़े का प्रमोशन कर रहे हैं तो साथ साथ में उसका भी प्रमोशन हो रहा है।
उसकी बच्ची का भी तो प्रमोशन हो ही रहा है ना।
हाँ, और अच्छी चीज़ है तो छुपाने में क्या क्या मतलब है, अच्छी चीज़ है बताने में क्या हर्ज है।
अच्छी चीज़ तो मेरे को लगता है कि घोड़े वाले लोगों को आ, बुला बुला के बताते भाई मेरे पास देखो ये है।
जी जी।
और छुपाने का ये घोड़ा घोड़ी छुपाने वाला सौदा थोड़ी ना है, ये तो खुल के दिखाने वाला सौदा है।
जी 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 प्रदीप भाई,
बाकी सर बात करें हमारे सामने जो अभी दूसरे नंबर पे घोड़ी खड़ी हुई है, इसका क्या नाम है?
इसका नाम है मेयर स्टेला।
स्टेला।
जी।
क्या उम्र हो गई है सर इसकी?
प्रदीप भाई ये जो सुमैया उससे दो महीने छोटी है, दो महीने दस दिन एग्जैक्ट दस दिन छोटी है।
हम्म हम्म। दो महीने दस दिन। ये भी घर की होम ब्रीड है?
ये भी घर की होम ब्रीड है।
हाँ।
ये एक्चुअली पैदा हुई थी, हमारे दोस्त है उनेश भाई, उनेश कुरैशी, उनके यहाँ पे पैदा हुई थी।
हम्म हम्म
उनकी मेयर थी आ, मेयर रतन, जो हम लोग रन राइडर से परचेस करके लाए थे।
हम्म बिल्कुल।
उनेश भाई ने परचेस की थी, उनके यहाँ पे ये पैदा हुई थी और उन उन्हीं के यहाँ से ये फिर मेरे पास आई थी।
हम्म तो बाप कौन बता रहे हो सर इसका?
इसका बाप है बादल करके है, कच्छ में 64 हाइट थी उसकी, और इसकी माँ है रतन।
हम्म अभी भी है क्या सर बाप या मामा से कोई?
नहीं प्रदीप भाई अभी तो बाप का तो नहीं मालूम मुझे, लेकिन माँ तो छूट गई है इसकी।
हम्म बाकी मार्किंग में देखे सर,
मार्किंग में पीछे के दो पैर सफ़ेद है और आगे एक ब्लेज है,
दो पैर सफ़ेद और आगे विलेज है।
ब्लेज है।
बिल्कुल।
और ये दो शो जसरा और दो शो सूरत विनर है और चारों चार शो में ये सेकंड प्राइज़ लाई है।
अच्छा, विनर है? आपने लगाया सर शो के अंदर?
चारों चार शो में मैंने ही लगाया था। सूरत शो तो हालांकि पाँच छः साल पहले से बंद हो गया।
हम्म।
ये मिल्क तीत में तकरीबन तीन शो जीती हुई है।
मिल्क तीत में।
जी।
बाकी सर क्या खासियत देख पा रहे हो इस घोड़ी के अंदर आप?
प्रदीप भाई, इसका फेस देखिए आप, एकदम लीन पतला खूबसूरत चेहरा है और ये बच्चे बहुत शानदार बच्चे प्रोड्यूस कर रही है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
इसका एक बच्चा भी है मेरे पास और वो बहुत ही खूबसूरत है।
हम्म तो बाकी सर अगर जैसे बात करें इस घोड़ी के बारे में, तो शो में अभी भी लेके जाते हो क्या घोड़ा घोड़ी?
जी। प्रदीप भाई, अब तो हम लोग ज़्यादातर डिस्प्ले के लिए लेके जाते हैं। अब
क्यों पहले शो में लगाए अब डिस्प्ले में लगाते हो, ऐसा क्यों?
शो में लगाने से ज़्यादा मज़ा डिस्प्ले में लगाने में है प्रदीप भाई।
मेरे को लगता है जब डिस्प्ले में घोड़ा जाता है, मेरे को लगता है कि आजकल शो में जो लोग घोड़े लगाते हैं उनसे ज़्यादा तवज्जो डिस्प्ले में जो घोड़े लगते हैं उनको दी जाती है।
वो अपना प्रेजेंट, सही बात है प्रदीप भाई।
ऑनर का नाम भी बोला जाता है, घोड़े के बारे में भी बताया जाता है।
ऑनर का नाम बोला जाता है, घोड़े की लाइनेज बताई जाती है, प्रेजेंटेशन कराने के लिए पाँच दस मिनट का टाइम मिलता है।
हम्म।
और घोड़े का अगर परफॉर्मेंस अच्छा होता है तो पब्लिक ताली भी बजाती है और पब्लिक को देखने में भी मज़ा आता है।
तो मेरे को लगता है जो ऑनर रहता है, जो घोड़ा लेके जा रहा है, पब्लिक ने अगर ताली बजा दी तो ऑनर को समझ में आ जाता है कि मैंने कुछ करा है।
जी।
क्यों सर?
जी जी जी। जी प्रदीप भाई।
तो सर शो से पहले क्या मेहनत चालू कर देते हो घोड़ा घोड़ियों पे?
प्रदीप भाई, डाइट तो वही के वही रहती है, बस मालिश और वो सब थोड़ा बढ़ जाता है, उसकी ग्रूमिंग वूमिंग थोड़ी बढ़ जाती है शो में ले जाने से पहले।
हम्म। शो में ले जाने से पहले।
जी।
तो अभी ओशियन की मेरे को लगता है कि मालिश वालिश सब चालू है,
ओशन की, फतेह की, सारे जानवरों की चालू है मालिश और।
क्योंकि मेरे लगता है सौ का दौर आने वाला है, आ ही गया एक तरीके से, कभी भी कोई सी भी शो की डेट आ सकती है।
जी जी प्रदीप भाई। जी जी प्रदीप भाई।
अगर सर बात करें इस घोड़ी के साथ में एक बच्चा भी है ना, तो बच्चे का क्या नाम रख रखा है?
जी प्रदीप भाई। बच्चे का नाम है बख्तावर।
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 नाम बत जो है मेरे को लगता है बच्चे की गर्दन के हिसाब से बिल्कुल कड़क नाम रखा है इसका, है ना।
जी जी प्रदीप भाई।
बाकी अगर सर बात करें, इसका बाप तो ओशियन हो गया, माँ हमने जो लोगों को वीडियो में दिखाई ये हो गई स्टेला।
जी। जी, स्टेला है इसकी माँ और ये ओशनी का रिजल्ट है।
और और उम्र में कितना हो गया सर बच्चा?
ये तकरीबन ग्यारह बारह महीने का हो गया है।
ग्यारह बारह महीने का।
जी जी जी।
और मार्किंग में देखें सर,
मार्किंग में सिर्फ एक टीका है और चारों चार पैर काले हैं, कोई जवाब नहीं है, कोई मार्किंग नहीं है, ब्लैक है चारों चार पैर और पूरा कुमेद बच्चा है।
टीका है। बख्तावर में क्या खासियत देख पा रहे हो? मेरे को लगता है बख्तावर ऐसी गर्दन करके खड़ा हुआ है कि जैसे इसके बाप खड़ा होता है।
प्रदीप भाई, ये बख्तावर में मैं देखता हूँ कि जो जो मुझे आ, जो चीज़ मुझे एक दो ओशन के अंदर माइनस दिखती है वो इसके अंदर प्लस दिखती है मुझे।
हम्म। कैसे यानी कि?
इसका फेस थोड़ा लॉन्ग है और इसके इसका जो फेस है वो एकदम लीन और पतला है।
हम्म। हम्म।
जो फूल मान फूल माल लाइन में जो घोड़ियों के फेस आते थे ना, क्योंकि इसकी जो माँ की माँ थी रतन, उसका फेस इस टाइप का था।
हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
जी
बाकी बच्चा मेरे को लगता है कि एटीट्यूड में फुल अपने बाप पे ही गया है, है ना?
जी, एटीट्यूड में फुल उसके बाप की तरह ही प्रेजेंट करता है अभी से। गर्दन और कान हमेशा, कान हमेशा मिले हुए रहते हैं और गर्दन वर्दन भी एकदम लंबी निकाल के खड़ा रहता है।
कभी कभार सर जैसे आपके पास में घोड़ा घोड़ी है ही है फार्म पे ही, कभी करा क्या जैसे बाप को खड़ा करा दूसरी तरफ बच्चे को खड़ा करके देखा होगा क्या रिजल्ट रिस्पॉन्स आता है, कुछ ऐसा करा
जी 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 करा, लेकिन उसमें क्या है कि थोड़ा सा ओशन थोड़ा एग्रेसिव हो जाता है।
बच्चे को देख के?
बच्चे को भी देख के उसको पता है कि आने वाला कॉम्पिटिटर यही है मेरा।
हाँ हाँ, तो थोड़ा सा जलन वाली बात हो जाती होगी है कि कि बच्चे बाप से आगे जा रहे हैं।
जी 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 जी, वो अपने से बेहतर बच्चे प्रोड्यूस कर रहा है।
तो चलो मेरे को लगता है कि और मेरे को लगता है कि भाई एक बाप के लिए सबसे अच्छी बात यही होती है कि भाई उसके बच्चे उससे आगे जावे।
जी प्रदीप भाई,
बाकी सर जो ऐसे इसके बाहर भी जो बच्चे हैं उनमें भी जैसे इस बच्चे जैसा ही एटीट्यूड है क्या?
प्रदीप भाई आज तक जितने भी हमारे भाइयों के पास, दोस्तों के पास या जिन्होंने भी ओशन से कवर कराया है, तो उनका सबसे पहला कहना यही होता है, या एक या दो दिन में तो सबसे पहले कान उसके एकदम आंकड़ी वाले जुड़ जाते हैं।
हम्म हम्म।
उसके बाद बच्चों में ये खासियत रहती है कि वो ओशन की तरह उनकी गर्दन अद्धर के अद्धर ही रहती है और कान मिले हुए रहते हैं, तो ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, जैसे कि वो खुद अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हैं।
हम्म। तो सर अभी जैसे बात करें इस स्टेला की, किसी से कवर करा रखा है कि खाली है?
जी जी, अभी वो हमारा स्टेलियन है फतेह, उससे कवर करा रखा है।
और जो पहले वाली घोड़ी हमने लोगों को दिखाई वो भी कवर है कि नहीं है?
नहीं, वो अभी मैंने रेस्ट पे ही रखी थी, अब मैं उसको कवर कराऊंगा। जैसे मैंने आपको बताया कि मैं व्यापारी नहीं हूँ, तो मैं तो एक एक साल दो दो साल भी उसको रेस्ट दे देता हूँ अपने घोड़ों को, और उसके बाद मैं कवर करवाता हूँ।
हम्म हम्म।
अभी उसकी जो नीचे बच्ची है कायनात, वो बीस महीने की हो गई है। अब मैं जब उसको कवर कराऊंगा तो कायनात तब तक हो जाएगी थर्टी वन थर्टी टू मंथ की, तब उसका दूसरा बच्चा आएगा।
देखो मेरे को आपकी सबसे बढ़िया बात लगी है, ऐसा नहीं कि आप बैठे हुए इसलिए बोल रहा हूँ, है ना, कि मेरे को लगता है कि जो असली हॉर्स लवर जो लोग फेसबुक पे पोस्ट करते लिखते हैं, तो एक असली हॉर्स लवर का साक्षात एग्जाम्पल आप हो, है ना।
जी जी
आप समझते हो कि भाई क्या है क्या नहीं है। पर ना आपको भी अगर लालच होता, देखो पैसा किसको बुरा नहीं, पैसा किसको ख़राब लगता है, लगता है आपको ख़राब पैसा?
जी प्रदीप भाई, नहीं पैसा ख़राब नहीं लगता है, लेकिन प्रदीप भाई हर चीज़ बिकाऊ नहीं होती और हर चीज़ में पैसा नहीं होता।
वरना आप चाहते तो मान चलो इनके बीच में आपने एक एक साल का गैप दिया, अगर एक एक बच्चे भी आते मान के चलो कम से कम चार लाख में बिके तो आठ लाख रुपए तो आपके पास आता ही आता ना, आता कि नहीं आता,
जी जी प्रदीप भाई, बल्कि उससे ज़्यादा आ जाता।
है ना? अपन तो कम से कम मान के चल रहे हैं।
<laughs> जी जी प्रदीप भाई,
पर एक चीज़ ये तो ये चीज़ मेरे को लगता है कि उन लोगों को भी समझनी चाहिए जो लोग ऐसा करते हैं। भाई देखो आपके घोड़ा घोड़ी हम कुछ कह नहीं सकते, पर मेरे को लगता है कि यार वो घोड़ी भी सोचती होगी क्या यार हर समय खाली होते ही मेरे को फिर करा देते भाई सोचती तो होगी मनी।
उसमें क्या होता है प्रदीप भाई, अभी घोड़ा नीचे से बच्चा दूध पी रहा है, बराबर, और अभी हमने वापस से घोड़ी को कवर कर दिया, तो घोड़ी को क्या होता है, एक तो एक वो बच्चा अपने पेट में पाल रही होती है और दूसरा बच्चा बाहर से वो दूध पी रहा होता है, तो धीरे धीरे वो घोड़ी बहुत वीक हो जाती है, या वो जो बोलते ना कि उसकी पूरी ताकत कम कर देते बच्चे।
हम्म हम्म और इसलिए देखना आप जब भी, भी कोई पुरानी घोड़ी देखोगे ना बहुत ज़्यादा वीक मिलेगी आपको, हड्डी बड्डी सब निकली हुई रहेगी उसकी, तब भी लोग उससे बच्चे लिए बिना मानते नहीं है।
जी प्रदीप भाई, ऐसा भी है। और कुछ लोग ऐसा भी कहते हैं कि भाई जिसका बच्चा कुछ बनने वाला होता है तो उसके भी वो घोड़ी भी वीक होती है।
हम्म
दो तरीके की बातें हैं मार्केट में, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि घोड़ी को भी थोड़ा सा रेस्ट देना चाहिए। जैसे कि एक बच्चा उसने दूध छोड़ दिया, फिर उसको कवर कराते हैं तो उसके लिए भी, घोड़ी के लिए भी थोड़ा सा संभलने का वक्त मिल जाता है।
हम्म चलो साल भर का नहीं दे सकते तो कम से कम एक दो महीने का दे।
छः हाँ, दो चार महीने का वक्त देना चाहिए, ताकि क्या है कि वो घोड़ी को भी खुद को भी संभलने का वक्त मिले।
जैसे भाई किसी को ज़्यादा ही तसल्ली है ही नहीं है कतई तो एक महीने का दे दो और क्या है, जिसको ज़्यादा तसल्ली है वो चार महीने का दे दो और क्या है।
जी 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 जी
जैसे आपको तसल्ली है एक साल की, आप एक डेढ़ साल का दे देते हो, तो मेरे को लगता है कि उसमें घोड़ी भी अपने आप को भाई महसूस करे भाई स्वस्थ हूँ।
जी जी।
साला घोड़ी जैसी ली है तो वही वाली बात है, एक गोली चलाई नहीं दूसरी लोड कर दी।
उसमें कैसा है, आपको अगर लॉन्ग टाइम अपने जानवर अपने पास रखने हैं तो उसके हेल्थ का भी आपको ही ख्याल रखना पड़ेगा।
हम्म बिल्कुल।
अगर आप उसको मशीन की तरह इस्तेमाल करेंगे तो वो बहुत जल्दी या तो मेंटेनेंस मांगेगी या वो मशीन फेल हो जाएगी।
तो बाकी सर हमने जैसे लोगों को इस वीडियो के अंदर दो बच्चियां और एक बच्चा दिखाया, तो आप सेल करो ना करो मेरा पूछने का काम है, कोई है सेल के हिसाब से कोई भाई बंद मांगे नया भाई बंद तो
जी जी। प्रदीप भाई, अभी जैसे दो, एक फिली और एक कोल्ड के बहुत अच्छे पैसे लगे थे, लेकिन वही बात आ जाती है हर बार के छूटती नहीं है मुझसे चीज़, मुझसे चीज़ छूटती नहीं है।
हम्म अरे दे दिया करो सर, इतना भी क्या प्यार है, मेरे लगता है इतना इतना भी प्यार कोई काम का नहीं। <laughs>
अभी तक तो कुछ सोचा नहीं है प्रदीप भाई।
बाकी भाई जो भाई लोग अगर लेना चाहे पसंद आए तो आप भाई टाइटल में सर का नंबर चल रहा होगा तो सर के पास में आए देखें, और सर अगर खुश हो गए तो आपको दे देंगे, नहीं दी तो फिर कोई बात नहीं, देख के तो चले ही जाना। क्यों सर?
जी प्रदीप भाई।
ओके सर, थैंक यू इतनी जानकारी देने के लिए, क्योंकि मेरे को लगता है कि आप व्यापारी हो नहीं तो हम लोगों को वैसी जानकारी तो दे नहीं सकते, पर आपके फार्म से जुड़ी जो जानकारी थी वो हमने लोगों को देने की कोशिश करी।
जी प्रदीप भाई। जी प्रदीप भाई, thank you, नमस्कार।
ओके सर, thank you.